पिता की हत्या करने का आरोपी बेटा व उसका साथी गिरफ्तार। थाना कसौला पुलिस ने एक युवक को अपने पिता की करंट लगाकर हत्या करने व अपने साथी के साथ शव को खुर्द-बुर्द करने के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों की पहचान मध्य प्रदेश के जिला उज्जैन के गांव रावनखेड़ी निवासी शिवपाल पुत्र अनूप सिंह व उत्तर प्रदेश के जिला हाथरस के गांव सूरजपुर निवासी सुनहरी पुत्र कालीचरण के रूप में हुई। उत्तर प्रदेश के जिला हाथरस के गांव सूरजपुर निवासी सुनहरी ने बताया कि सुठानी गांव में मकान पर किराए पर रहता हूं और बावल की कंपनी में काम करता हूं। मैं अनूप सिंह पुत्र गोपाल सिंह निवासी रावनखेड़ी थाना तराना जिला उज्जैन मध्य प्रदेश व उसके लड़के शिवपाल पुत्र अनूप सिंह को जानता हूं, जो उसके साथ कंपनी में काम करते थे तथा सुठानी में मकान पर किराए पर रहते थे। दिनांक तेईस बटा पाँच को मैं अपने मकान पर था तो अनूप व उसका लड़का शिवपाल मेरे मकान पर आए और कहा कि हमारे से कमरा खाली करा लिया है। अनूप ने कहा कि एक रात के लिए हम अपने मकान पर रुकेंगे तो मैंने कहा ठीक है, आप दोनों एक रात के लिए रुक जाओ। मेरा दोस्त अनूप व उसका लड़का शिवपाल शराब पीने के आदी है। रात को मैंने और शिवपाल खाना खाया, अनूप ने खाना नहीं आया और सो गया। शिवपाल ने बताया कि मेरे पिताजी अनूप सिंह रोजाना मेरे साथ शराब पीकर लड़ाई झगड़ा व मारपीट करते हैं। मैं इससे तंग आ गया हूँ। मैंने शिवपाल को समझाया और सो गया और सुबह करीब चार दशमलव तीन शून्य बजे मैं उठा और मैंने अनूप सिंह को जगाया तो अनूप सिंह नहीं उठा। मैंने शिवपाल को उठाया और कहा कि तेरे पिताजी उठ नहीं रहे हैं तो शिवपाल ने बताया कि मैंने रात को मेरे पिताजी को मैंने तार से बिजली करंट लगा दिया जिससे अनूप सिंह की मौत हो गई। हम घबरा गए और बचने के लिए अनूप सिंह की लाश को कंधों पर उठाकर एक कंपनी के पास डालकर चले गए। पुलिस ने 24 मई को शव बरामद कर लिया था और जांच कर रही थी। शनिवार को आरोपी शिवपाल और सुनहरी ने कसोला थाने में पहुंचकर पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया और अपना जुर्म कबूल कर लिया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।